आज जिस की जनता जानना चाहती है एडी से सीवी आई और एनसीवी से ये तीनों आखिर करक्या रहे हैं तो इसी टॉपिक पर आज हम लोग बात करेंगे उससे पहले नमस्कार सस्त्रेकाल दिस आईता सिम पैक अगें विथ नियू वीडियो तो उससे बात करना चाह रहे हैं कि ड्रक्स के मैटर हुआ वो किलियर हुआ जिसमें रिया चिकरवर्दी का हुआ जिसमें बॉलिवूड से अभी पुछता जारी है या नहीं जारी है कितना दिन तक यह अगे बढ़ता जाएगा यह अभी तक किसी को पता नहीं है उसके बाद भाई मैं यह पोलना चाह रहा यह सब बीच में महारास्टा में मैटर का मैटर हुए जिसमें شाण अगये कंगना रनावत सेंह सब आ गया है कैंदा में नहीं हिसके साथ बेमसी वालों उसके साथ ऑफिस पे ऐसा किया लेकिन इसमें सबसे चीज ये साइड में रखो और एक चीज पॉइंट पर मैं आना चाहरा हूं कि सुसान सिंग राजपूत का जो केस था उसका अभी तक कहा है उसको अभी तक जस्टिस नहीं मिला यार इतना अच्छा टालेंटेड बंदा था जो उसको अभी तक जस्टिस नहीं मिला मतलब कि कैसा हुआ, क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, अपने देश में में अभी तक समझ में नहीं आ रहा है, भाई की आखिर कब तक कैसे चलेगा, आप सुसान सिंग राजपूत को केस उठाएं, और ED वाला और CBI वाला NCB वाला ने केस को डारेक्ट कर दिया क्या, ड्र लेकिन मैं तीनों फॉर्मेट में बात कर रहा हूँ आज, एक फॉर्मेट में पार्टिकुलर्ली एक फॉर्मेट के ऊपर मैं ब्लेम नहीं कर रहा हूँ, मैं तीनों फॉर्मेट का बात कर रहा हूँ, क्या कि यह तीनों फॉर्मेट कर क्या रहे है, कब सुसान सिंग प्रेख्शन हो गया उधर कोमना रनावत के ब्यम्सी ऑफिस में हो गया अब भाई करक्या रहे है जवाब चाहती है की अगले इसके जन्था जवाब चाहती है आप लोग से करक्या रहे हो कब तक जस्टिस मिलेगा कब तक इंसाफ होगा अगर एक सिलिप्रीटी को एक इतना अच्छा टैलेंट, टैलेंटिड बंदा को, अगर इंसाफ अगर हम लोग नहीं दे सकते हैं, तो काय का कानून ब्यवस्ता है, क्यों है, कानून ब्यवस्ता इसलिए बनाया जाता है, कि लोग को जस्टिस मिले, इंसाफ मिले, इंसाफ तो मिल नहीं रहा है, यहां पे रेप, पेरेफोरा और अभी तक अभी तो नामनिसान नहीं है कोई सोशल मेडिया या कोई ऐसे भी नियूस पेपर में अभी नामनिसान नहीं है कि विडियो के मांद्ध हमसे मैं दर आप जोड लगाना पड़ाया हुए कि नहीं कि जैसे हम लोग इस स्टार्टिंग में दुसान सिंग राजपूत के लिए जस्टिस का डिमांड उठाये थे वैसे ही फिर से एक बार हम लोग को जोड़ लगाना पड़ेगा without public के support से कुछ नहीं हो सकता है without public के support से कुछ नहीं हो सकता है तो अब मैं public से दुर्खवास चाह रहा हूँ कि यह matter उठना चाहिए फिर से social media पर trend करना चाहिए matter तब साहिद ये लोग के कान में ये तीनों format जो है ED, CBI और NCB के कान में ये बात जाए तब साहिद तो लोग को समझ में है तब इस case पर साहिद तेज करेंगे अभी तो लग रहा है ना कि कान में तेल डाल के सो गए है लोग समझ में नहीं आ रहा है कि अगर ऐसे हम लोग का कानून बेवस्ता रहा देश में तो किसी को इनसाफ ही नहीं मिलेगा लोग कुछ भी आएंगे करके चल जाएंगे नेता का बेटा, नेता, हीरो का बेटा, हीरो किसान का बेटा किसा नहीं बनेगा क्यों उसको IPS बनने का सौक नहीं है गया, उसको hero बनने का नहीं है गया अगर कोई जाएगा तो उसको मार दिया जाएगा ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन पब्लिक से बार बार को जारिस कर रहा है कि सोसल मेडिया पर फिर से एक बार हम लोग जोड लगा है, ट्रेंड करें कि सुसान सिंह राजपूत का justice मिले क्योंकि उनका case को पूरी तरह से ignore कर दिया गया है और कुछ नहीं हो रहा है तो भाई लोग आपसे यहीं request कर रहे हैं कि वीडियो को like करो, share करो और subscribe करो जितना से दबा के share करो subscribe तो करो ही क्योंकि भाई का channel सपोर्ट करो यार, सपोर्ट करोगे तो आगे हम लोग का आवाज जो है बड़ा platform पर देखने को मिलेगा लेकिन जितना हो सके आपसे यह वीडियो को share करो कि दुसरे को awareness फैले और इस पर फिर से social media पर train करे सुसान सिंह राजपूत का case जाए हिंग जाए हिंग